नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
टीम इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच तीसरा वनडे मुकाबला पार्ल के बोलैंड पार्क में खेला गया। इस निर्णायक मुकाबले में टीम इंडिया ने साउथ अफ्रीका को 78 रन से हराकर सीरीज पर 2-1 से कब्जा कर लिया। इससे पहले साउथ अफ्रीका के कप्तान एडन मार्करम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। टॉस गंवाने के बाद पहले बल्लेबाजी करने उतरी टीम इंडिया ने निर्धारित 50 ओवरों में 8 विकेट खोकर दो सौ छन्नू रन बनाए। लक्ष्य का पीछा करने उतरी साउथ अफ्रीका की पूरी टीम 45.4 ओवर में महज 218 रन बनाकर सिमट गई। इस बीच सोशल मीडिया पर एक वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में जैसे ही केशव महाराज बोलैंड पार्क में बल्लेबाजी करने आए, स्टेडियम में राम सिया राम के गाने बजने लगे। विकेट कीपर और भारतीय कप्तान के एल राहुल ने उनसे पूछा, केशव भाई, जब भी आप आते हैं तो ये गाना बजाते हैं।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।